नमस्कार बच्चों, मैं रामदास मथुरिया, mathuriya calsses चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मैं बच्चों आज हम कुछ यहाँ गुणा करने की या वर्ग करने की जो विधि है वो पढ़ेंगे। और आप जानते हो कि अगर आपको आपकी मैथ्स अच्छी करनी है तो आपका बेसिक बहुत अच्छा होना चाहिए। हमने देखा कि बहुत सारे टीचर्स बड़े-बड़े क्वेश्चंस को कराते हैं लेकिन बेसिक जीरो होता है। अगर हमारा बेसिक अच्छा है, बच्चा चलना सीख जाता है तो दौड़ना भी अपने आप वो सीख सकता है। तो उन्हीं चीज़ों को हम ध्यान में रखते हुए बहुत ही आसान तरीके से हम उनका गुणा किस प्रकार करते हैं या उनका वर्ग किस प्रकार करते हैं वो देखते हैं। हम यहाँ पहले हम यहाँ दो अंक वाली संख्या के बारे में चर्चा करते हैं और उनमें विशेष कंडीशन क्या है कि उनमें जो हमारा दहाई वाला अंक है वो समान होगा और इकाई अंकों का योग दस होगा। जब दहाई अंक समान हो और इकाई अंकों का योग दस हो तो बच्चों आप इनको ध्यान से देखोगे तो आपको पता लग जाएगा कि हमारे पास में जो यूनिट डिजिट है यानी जो इकाई अंक है उनका योग दस हो रहा है, बट जो हमारे पास में दहाई वाले अंक है वो समान आ रहे हैं। देखो यहाँ भी इकाई अंकों का योग दस है और हमारा दहाई वाला अंक समान है। तो इसको आप ऐसा समझें, हमको जो फर्स्ट स्टेप करना है वो क्या करना है कि इकाई अंकों का गुणा करना है। सेकंड स्टेप, हमारे पास में जो भी अंक बचा हुआ है उसका मल्टीप्लाई एक ज्यादा बढ़ा करके कर देना है यहाँ, यानी कि शेष अंक इंटू में यहाँ शेष अंक और प्लस का वन है। अब देखें आप यहाँ हमने पांच गुणा में पांच किया, यहाँ पच्चीस आ गया। अब किसी भी एक तरफ वाले को हम एक ज्यादा समझ लेते हैं यहाँ, तो हमने यहाँ नौ गुणा में दस किया, कितना गया यहाँ नब्बे आ गया। पांच गुणा में पांच पच्चीस गया, तो यहाँ आठ नब्बे बहत्तर हो गया। पांच गुणा में पांच किया पच्चीस आ गया। अब वो छह गुणा में सात किया तो कितना बयालीस। नेक्स्ट आठ गुणा में दो किया सोलह आ गया। अब सात गुणा में आठ करो तो सात आठ छप्पन, सात तीये इक्कीस और नौ गुणा में दस करना तो कितना आ गया यहाँ नब्बे। छह गुणा में चार किया चौबीस और आठ गुणा में नौ और आठ नब्बे बहत्तर। तो बच्चों देखा आपने, हम इन प्रश्नों को बहुत ही जल्दी और आराम से हल कर सकते हैं, बशर्ते कि इनके हम रेगुलर प्रैक्टिस करें। तो हमने यहाँ एक विशेष कंडीशन पढ़ी, दो अंक वाले संख्याओं पर हम एक दूसरी विशेष कंडीशन और पढ़ते हैं, देखते हैं उनमें क्या कंडीशन है।
इनमें क्या कंडीशन है, हम यहाँ दो अंक वाली संख्या के बारे में चर्चा करें, बट उनमें इकाई वाला अंक या दहाई वाला अंक समान होना चाहिए। बच्चों ध्यान से देखो, अपने में क्या विशेष कंडीशन है। इनमें जो विशेष कंडीशन है वो क्या है कि हमने देखो यहाँ या तो यूनिट डिजिट कर ली है या फिर जो टेंस डिजिट है यानी कि जो दहाई वाला अंक है वो समान है। अब करना कैसे हमको, देखो यहाँ हमारी वही प्रक्रिया है। यहाँ सबसे पहले आपको इकाई अंकों का गुणा करना है। सेकंड स्टेप क्या है, यहाँ जो हमारे पास में असमान अंक हैं, असमान अंकों का योग करके और समान अंक से गुणा कर देना है। थर्ड स्टेप है हमारे पास में यहाँ जो भी हमारे पास में दहाई अंक बचा है उनका गुणा करना है, दहाई अंकों का गुणा करना है। तो बच्चों देखो यहाँ हमने कर दिया तीन गुणा में तीन नौ कर दिया। अब हमारा सेकंड स्टेप है असमान अंकों का योग करके और बगल वाले से करना है मल्टीप्लाई। यहां असमान अंक देखो ये आ रहे हैं, तो मैंने इन दोनों को जोड़ा, जोड़े आप सात और आठ कितना हो गया पंद्रह। अब पंद्रह का करना है बगल वाले से मल्टीप्लाई, असमान अंकों को जोड़ करके साइड वाले से मल्टीप्लाई कर देना यहाँ। तो देखो यहाँ सात और आठ पंद्रह, तो पंद्रह तीय पैंतालीस, चार आ गए। अब जो बाकी बचे हुए अंक हैं उनका मल्टीप्लाई कर देना यहाँ, तो आठ गुणा में सात छप्पन और चार साठ, दो गुणा में दो किया मैंने यहाँ चार आ गया। फिर वापस असमान अंकों को जोड़ना है, जोड़े तो आप यहाँ पंद्रह और पंद्रह दूना तीस, तीन आ गया। गुणा किया हमने लास्ट वाले लास्ट में, तो नौ गुणा में छह चौवन और तीन सत्तावन, तीन गुणा में तीन किया हमने कितना आ गया यहाँ नौ आ गया। जोड़े तो आप चौदह और चौदह तीये बयालीस, चार आ गया। करें मल्टीप्लाई अड़तालीस और चार बावन आ गया।
आठ दूना सोलह हासिल एक। अब जोड़े यहाँ असमान अंकों का, यहाँ जो हमारे असमान अंक हैं वो यूनिट डिजिट पर हैं, कहीं भी हो कोई फर्क नहीं पड़ता है, उन दोनों को जोड़ करके बगल वाली संख्या से मल्टीप्लाई कर देना है। जोड़े यहाँ दस गुणा में छह किया साठ और एक इकसठ, छह आ गया। छह गुणा में छह किया हमने छत्तीस और छह बयालीस। आगे चले यहाँ पांच तीन पंद्रह, वापस हमने यहाँ असमान अंक जोड़े यहाँ तो कितना आठ, तो आठ नब्बे बहत्तर और ये कितना यहाँ तिहत्तर है, सात कर दिया गया। नौ नब्बे इक्यासी, इक्यासी और सात अट्ठासी। चले आगे पांच चौके बीस, दो आ गया। मैंने जोड़ा यहाँ कितना नौ, नौ गुणा में छः चौवन और दो छप्पन, छत्तीस और पाँच इकतालीस। तो बच्चों देखो हम इस प्रकार से आसानी से इन संख्या गुणा कर सकते हैं, बट मैं आपसे बार बार कह रहा हूं मैं ये हमको याद तभी रहेंगी जब हम इनकी बहुत अच्छी रेगुलर प्रैक्टिस करें। तो बच्चों हमने यहाँ दो विधि पढ़ी, बट उनकी कुछ विशेष कंडीशन थी। आप चाहें तो इन सब के लिए एक विधि हम एक साथ पढ़ सकते हैं। हमारे पास में जितनी भी दो अंक वाली संख्या हैं हम उन सब का एक साथ एक ही प्रकार से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। देखते हैं आगे हम, देखो आप यहाँ कोई भी दो अंक वाली संख्या ले लें, आप दस से लेकर के और नाइन्टी नाइन तक कहाँ कहीं तक ले लें आप, तो हम उनका आसानी से स्क्वायर कर सकते हैं। बच्चों देखो होती क्या कंडीशन है, यहाँ है वास्तव में वही ए प्लस बी का होल स्क्वायर होता है। वहाँ हम इसको करते हैं देखो यहाँ कैसे ए स्क्वायर प्लस का टू ए बी और प्लस का बी स्क्वायर, सेम वही कंडीशन बनती है। अब देखो इसको लैंग्वेज में कैसे लिखते हैं, यहाँ हमको सबसे पहले इकाई अंकों का गुणा करना है यहाँ, यानी कि इकाई अंक का वर्ग, वही चीज़ है उसको हम लैंग्वेज में लिख रहे हैं, दोनों अंकों के गुणन का दो गुना, और लास्ट में यहाँ कर दिया हमने जो हमारे पास में दहाई वाला अंक बचा हुआ है तो यहाँ दहाई अंक का वर्ग करते हैं।
अब आपका ध्यान वहां नहीं, आपका ध्यान मेरे साथ यहाँ होना चाहिए। देखते हैं कैसे, बिल्कुल आराम से पढ़ते हैं हम इनको। सबसे पहले हमको यहाँ इकाई अंक का करना है वर्ग। हमने यहाँ पाँच का वर्ग किया तो पाँच का वर्ग होता है पच्चीस, दो कैरी आ गई। अब इन दोनों संख्याओं का गुणा करके डबल करना है। हमने यहाँ दोनों किया मल्टीप्लाई, फोर्टी, चालीस आ गया, और चालीस का डबल होता है अस्सी और दो बयासी। लास्ट में बचा हुआ यहाँ आठ है, तो यहाँ आठ का वर्ग चौंसठ और आठ बहत्तर। चले आगे, दो का वर्ग यहाँ चार है, हमने यहाँ दोनों कर दिया मल्टीप्लाई, बारह का डबल चौबीस, दो हासिल। लास्ट बच गया छः, तो छः का वर्ग होता है छत्तीस और दो अड़तीस। तीन का वर्ग होता है यहाँ नौ, दोनों के मल्टीप्लाई हमने यहाँ सत्ताईस का डबल होता है चौवन, चार पाँच कैरी। अब यहाँ नौ का वर्ग होता है इक्यासी और पाँच छियासी, चार का वर्ग होता है यहाँ सोलह, एक हासिल आ गई, करें मल्टीप्लाई, बत्तीस का डबल होता है कितना चौंसठ और एक पैंसठ, छह हासिल है। आठ का वर्ग होता है कितना चौंसठ और छः सत्तर। तो बच्चों हम इस प्रकार से हम जितनी भी संख्याएं हैं दो अंक वाली उन सब का आसानी से स्क्वायर कर सकते हैं। और बच्चों ये वाली विधि हमारे लिए बहुत ज़्यादा काम में आती है। तो हम कुछ और चर्चा आगे करते हैं। बच्चों हमने यहाँ जो बात की थी वो तो हमने स्क्वायर वाली बात थी, बट कई बार हमारे लिए क्यूब वाली संख्या जाती है, वहाँ उन संख्याओं का घन करना होता है। आजकल जो SSC का एग्जाम हो रहा है वो ठीक ठाक स्तर का हो रहा है वहाँ, तो कई बार वो चीज़ें हमारे लिए पूछी जाती हैं वहाँ। तो देखो यहाँ दो अंक वाली संख्या उनका क्यूब कैसे करते हैं। जैसे आपने अभी यहाँ स्क्वायर पढ़ा तो सेम वही कंडीशन है। अगर हम यहाँ ए प्लस बी का करते हैं क्यूब, तो यहाँ देखो यहाँ ए प्लस बी का क्यूब कर रहे हैं यहाँ, तो यहाँ होता है देखो कैसे, ए क्यूब प्लस का थ्री ए स्क्वायर बी और थ्री ए बी स्क्वायर और प्लस का बी क्यूब होता है। जैसे वहाँ पढ़ा था आपने, वहाँ आपको पता है पिछले वाले प्रश्न में हमने यहाँ प्लस का चिन्ह नहीं लगाया तो कोई फर्क नहीं पड़ता उससे। मैंने आपको बता रखा जब हमने संख्या पद्धति पढ़ी थी तो ये संख्या आपस में किसमें प्लस में जुड़ी होती है वहाँ। तो देखो यहाँ हमारे पास में ये फार्मूला बना, इसी प्रकार से यूज करके इसको हम आसानी से कोई भी संख्या है जो दो अंक वाली है उसका क्यूब कर सकते हैं। देखते हैं कैसे।
अगर हमको यहाँ बत्तीस का क्यूब करना पड़ जाए, बिल्कुल आराम से पढ़ना है इसको, बिल्कुल ध्यान से। तो देखो अगर हम इसका करें वैसे मल्टीप्लाई करें तो यहाँ बत्तीस गुणा में बत्तीस गुणा में बत्तीस बच्चों टाइम बहुत ज़्यादा लगेगा। और हम इसका यूज करें और थोड़ी सी प्रैक्टिस करें। मैं आपको बार बार जोर दे रहा हूँ प्रैक्टिस पर, कारण क्या है कि जितनी भी ट्रिक्स वगैरह होती हैं ये देखने में पढ़ने में बहुत अच्छी लगती हैं, और जब तक हम इनका यूज नहीं करेंगे तो हमको ये याद नहीं होती हैं। तो देखते हैं यहाँ पहले हमने यहाँ दो का क्यूब कर दिया, कितना गया आठ। अब दो यहाँ इसका, इसको सारी सारी प्रक्रिया मन में करनी है हमको यहाँ। तो देखो हमारे मन में यहाँ स्क्वायर आई है, मैंने समझा देखो चार, कितना है ये चार, क्यों समझा मैंने, क्यों वहां बी स्क्वायर है। देखो ध्यान से आप, चार तीय बारह तीय छत्तीस, तीन आ गया। अब नेक्स्ट स्टेप है यहाँ ये वाला नौ, समझ रहे हो आप नौ कैसे किया मैंने, क्यों वहां एक का स्क्वायर है यहाँ। तो देखो नौ दूना अट्ठारह, तीय चौवन और तीन सत्तावन, पांच आ गया। अब यहाँ तीन का क्यूब किया मैंने यहाँ, तो यहाँ तीन का क्यूब कितना हो गया यहाँ सत्ताईस और पांच बत्तीस। देखो कितनी आसानी से और जल्दी से हमने इसको हल कर दिया है। अब देखिए बच्चे यहाँ अगर हमारे पास इस प्रकार से यहाँ ट्वेंटी फाइव ही आ जाए, इसका क्यूब करते हैं यहाँ, तो देखिए यहाँ पांच का क्यूब होता है कितना एक सौ पच्चीस, बारह यहां से लगे यहाँ पच्चीस दूना पचास, तीय डेढ़ सौ और बारह एक सौ बासठ, सोलह यहां से लगी चार पंजे बीस, तीय साठ, साठ और सोलह छिहत्तर, सात आ गया। अब जो यहाँ दो का क्यूब कितना होता है हमारा आठ और सात पंद्रह। इस प्रकार से बच्चों में रेगुलर प्रैक्टिस करें तो हम आसानी से इसको कर सकते हैं। बच्चों आपको समझने में थोड़ी सी असुविधा हो रही होगी, कारण क्या मैंने तो इस फार्मूले को केवल मन में ही रखा हुआ है और आसानी से कर रहा हूं मैं, बट देखो इसको मैं दोबारा समझाता हूं इसको मैं यहाँ कि मैंने इसको इतना जल्दी कर कैसे दिया। यहाँ बच्चों देखो मैंने क्या किया, सबसे पहले हमने यहाँ दो का क्यूब किया। अब देखो हमारा सेकंड स्टेप है यहाँ थ्री ए बी स्क्वायर, यहाँ तो देखो यहाँ थ्री ए का मान कितना हमारा तीन है और यहाँ बी का स्क्वायर। चले आगे यहाँ सेकंड स्टेप यहाँ थ्री और यहाँ कितना है थ्री का स्क्वायर है और टू में ये आ गया और लास्ट में यहाँ थ्री का क्यूब आ गया। देखिए यहाँ सेम चीज है यहाँ, तो देखो यहाँ ए क्यूब प्लस का थ्री ए स्क्वायर बी और यहाँ थ्री ए बी स्क्वायर और यहाँ बी का क्यूब है। हमने यहाँ आठ लिखा इसको, तो देखो यहाँ चार तीय बारह है, तीय छत्तीस, तीन कैरी आ गई, नौ दूना अट्ठारह, तीन चौवन और तीन सत्तावन, पांच आ गया, सत्ताईस और पांच बत्तीस। एक स्टेप और देखते हैं हम यहाँ, जैसे अभी पढ़ा था हमने यहाँ पच्चीस का क्यूब पढ़ा था, तो देखो यहाँ बच्चों पहले हमको यहाँ पांच का क्यूब करना है। सेकंड स्टेप है यहाँ थ्री ए और बी का स्क्वायर, थ्री है यहाँ ए स्क्वायर और यहाँ बी है। अब यहाँ देखो दो का क्यूब आ गया। बच्चों पांच का क्यूब क्या तुमने यहाँ एक सौ पच्चीस, बारह हासिल होती है, पच्चीस दूना पचास तीन डेढ़ सौ, डेढ़ सौ और बारह है एक सौ बासठ, कितनी हासिल है हमारी सोलह। चार पंजे बीस तीस साठ, साठ और सोलह छिहत्तर, आठ और सात पंद्रह। इस प्रकार हम आसानी से इनको कर सकते हैं। हम एक एग्जाम्पल और लेते हैं, देखते हैं यहाँ, जैसे हम यहाँ ले लेते हैं इस प्रकार से बावन का क्यूब कर लेते हैं हम यहाँ। तो बच्चों आपने इसका बेसिक तो पढ़ ही लिया है, थोड़ी सी प्रैक्टिस करें, कॉपी पेन साथ में रखें जब आप वीडियो को देखें। आप यहाँ इसको बीच में थोड़ा थोड़ा रोक करके आप प्रैक्टिस करोगे तो ये बहुत जल्दी और आसानी से समझ में आएगा। बच्चों मैं एक बात बता दूं आपको, अगर आप इनको बिना इंटरेस्ट के पढ़ोगे तो आपको याद नहीं होंगी, क्योंकि बिना interest, interest is a mother of memory. क्योंकि अगर हमको कोई चीज़ याद रखनी है तो सबसे पहले हमको उसके प्रति इंटरेस्ट पैदा करना होगा। तो ध्यान से देखें दोबारा इसको, देखो यहाँ दो का क्यूब होता है कितना, आठ होता है। अब ये सारी प्रक्रिया प्रैक्टिस तो हम कर चुके हैं। दो का क्यूब आठ होता है यहाँ, चार पंजे बीस, तीस साठ, छियासी है यहाँ, पच्चीस दूना पचास, तीन डेढ़ सौ और छः एक सौ छप्पन। अब जो यहाँ पाँच का क्यूब कितना होता है यहाँ एक सौ पच्चीस और पंद्रह एक सौ चालीस। तो बच्चों हम इसको आसानी से बहुत जल्दी हल कर सकते हैं। अच्छा देखो हमने यहाँ क्यूब वाली बात पढ़ी और क्यूब वाली बात कई बार हमारे लिए कैलकुलेशन में काम में आ जाती है। तो बच्चों आज हमने कुछ वर्ग वाली है या मल्टीप्लाई वाली बात, बात पढ़ी है। हम इनको थोड़े थोड़े वीडियो में क्यों बता रहे हैं, कारण क्या अगर हम इनको एक साथ पढ़ लें नहीं तो आप प्रैक्टिस कर पाओगे। आप वहाँ अगर टुकड़ों में पढ़ते हैं तो आप प्रैक्टिस भी कर पाओगे और अगर प्रैक्टिस कर पाएंगे तो हम इनको याद भी रख पाते हैं। तो बच्चों ऐसी कुछ बातें हम और नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।